हमारे साथ बातचीत करने के लिए Vishwa Hindu Parishad के संयुक्त महामंत्री डॉक्टर Surendra Jain हैं। सर, दो बड़ी बातें हैं। अगर हम करें मौलाना मौदूदी की लगातार उसके पाठ्यक्रम को लेकर के एक विवाद चल रहा था, एएमयू, जामिया ऐसे संस्थानों में उसको पढ़ाया जा रहा था छात्रों को। फिलहाल एएमयू एमयू में उसको प्रतिबंधित किया गया है और अब जामिया और इन जगहों पर प्रतिबंधित करने की जो बात है वो हो रही है। क्या लगता है आपको इस तरीके के जो पाठ्यक्रम पढ़ाए जा रहे थे?
हमें पहले समझना चाहिए मौलाना मौदूदी कौन था। मौलाना मौदूदी वो था जिन्होंने देश के खिलाफत आंदोलन को देशद्रोह की ओर ले जाने की कोशिश की थी। मौलाना मौदूदी वो थे जिनके साहित्य से तालिबान प्रेरणा लेते हैं, जिनके साहित्य से जिन्ना ने प्रेरणा ली थी। उनको पढ़ाएंगे तो अलगाववाद और आतंकवाद ही पैदा होगा। दुर्भाग्य से जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी पहले से ही अलगाववादियों का अड्डा बनी हुई थी। मैं ये कहूं, जो एएमयू के बारे में था वो जामिया के बारे में भी हो गया। ये आतंकवादियों के शस्त्रागार बन गए थे, आर्सेनल बन गए थे। मुझे आप जानकारी दे रहे हैं कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने वो पाठ्यक्रम हटा दिया है, बहुत अच्छी बात है। जेएमयू से भी हटना चाहिए। इसके लिए मैं नहीं समझता किसी और आंदोलन की या किसी और चीज की जरूरत होनी चाहिए, लेकिन थोड़ी सी तमीज मुस्लिम नेतृत्व को भी सीखनी चाहिए। क्या उनको नहीं लगता कि अलगाववाद के जिस मार्ग पर वो अपने विद्यार्थियों को ले जाना चाहते हैं वो मुस्लिम समाज को किस ओर ले जाएगा?
विवादित मुस्लिम स्कॉलर मौलाना मौदूदी की दो किताबें थीं, वो एएमयू और जामिया हमदर्द विश्वविद्यालय में पढ़ाई जा रही थी। हालांकि इस पाठ्यक्रम को लेकर के देश के 20 विद्वानों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक पत्र लिखा था और इस पत्र में लिख करके इस बात को बोला था कि जो छात्र हैं उन छात्रों को मौलाना मौदूदी की वो बातें पढ़ाई जा रही हैं जो देश में अलगाववाद और इस्लामीकरण को बढ़ावा दे रही हैं। लिहाजा इस पूरे मामले को गंभीरता से लेते हुए एएमयू में फिलहाल इस पाठ्यक्रम को रोक दिया गया है और प्रधानमंत्री कार्यालय से मिली जानकारी के अनुसार इस पूरे पत्र पर गंभीर विचार भी किया जा रहा है। हालांकि इस पत्र को लिखने वाले तमाम विद्वानों का ये दावा भी है कि जिस तरीके से मौलाना मौदूदी की सोच थी वो कट्टरपंथ को दर्शाती थी, सर तन से जुदा करने की बात करती थी। ऐसे में इस पाठ्यक्रम को बच्चों को पढ़ाए जाने के बाद से उनके मन मस्तिष्क पर किस तरीके का एक बड़ा असर होता, इसी को देखते हुए अब सरकार ने आने वाले दिनों में इन तीनों ही विश्वविद्यालयों में इन पाठ्यक्रम को बंद करने का फैसला लिया है। कैमरामैन राम नरेश के साथ गौरव मिश्रा, news india, दिल्ली।